तो फाइनल दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है और काफी कमाल की कंपैरिजन वीडियो के अंदर। और भाई लास्ट वीडियो में हमने Nothing Phone 2a का iqoo Z9 5G smartphone के साथ कंपैरिजन किया था। और भाई काफी सारे दोस्त कम, कमेंट करते हैं कि भाई दोनों ही स्मार्टफोन को रियल में लेकर आओ, ये लेकर आओ। तो देखो भाई अभी देखो पॉसिबल नहीं है दोनों स्मार्टफोन को रियल में लेकर आना। आज आते हैं हमारे पास, लेकिन एट ए टाइम क्या होता है कि काफी टाइम बार होता है हमारे पास होते हैं दोनों डिवाइसेस, तो हम दोनों डिवाइसेस को आपको दिखा देते हैं सेम टू सेम, मतलब फेस टू फेस दिखा देते हैं। लेकिन काफी बार क्या होता है कि एक डिवाइस होता है दूसरा नहीं होता, दूसरा होता है भाई तीसरा नहीं होता। तो क्या होता है ना, मैं जो भी आपको कंपेरिजन दिखाता हूँ ना अपने एक्सपीरियंस बेस पर दिखाता हूँ, या अब हमारी जो टीम से हमने एक्सपीरियंस गेन किया है उन स्मार्टफोन से रिलेटेड, जो स्मार्टफोन हमने लिए हैं, Nothing Phone 2a की बात को, iQOO Z9 की बात को, Realme 12 Plus की बात को, तो उस बेसिस पर मैं आपको कंपैरिजन बताता हूँ। मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ रियल लाइफ में कौन सा स्मार्टफोन किस तरह से काम करता है, कौन से स्मार्टफोन का कैमरा अच्छा रहता है, कौन से स्मार्टफोन की Battery अच्छी रहती है। तो उस बेसिस पर दोस्तों मैं उसकी कैमरा क्वालिटी बताता हूँ, Battery बैकअप बताता हूँ, परफॉर्मेंस बताता हूँ, और कुल मिलाकर मैं एंड एंड ये बताने की कोशिश करता हूँ कि इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन अच्छा है। तो इसीलिए कहता हूँ मैं हर बार कि भाई मैं स्पेक्स बेस पर आपको कंपेरिजन बता रहा हूँ, अभी एट the time हमारे पास ये स्मार्टफोन नहीं है, तो आप यार ज़्यादा डिटेल में आ, में भी आपको ना बता पाऊँ, लेकिन भाई एट the end मैं ये पक्का कह देता हूँ, जो भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ भाई पुख्ता देता हूँ। और अगर आप दूसरे क्रिएटर्स की भी चाहे मेरे बाद कंपैरिजन वो आए, उनके पास स्मार्टफोन हो, तो देख लेना कि भाई इन्फॉर्मेशन गलत नहीं होगी। मैं आपको इन्फॉर्मेशन गलत नहीं दूंगा। मैं नहीं चाहता कि आपके पैसे कहीं पर भी वेस्ट हो या भाई आपने जो चीज़ एक्सपेक्ट की थी वो वहां पर ना मिले। तो भाई मैं चाहता हूं आपको हर टाइम एक बेटर इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कराऊं, ठीक है। तो अभी हम इस वीडियो में जो कंपेरिजन करने वाले हैं वो करने वाले हैं Realme 12 plus 5G smartphone versus iQOO Z9 5G smartphone। दोनों ही स्मार्टफोन एक ही प्राइसिंग के अंदर आते हैं। I mean दोनों ही स्मार्टफोन अंडर ट्वेंटी थाउजेंड हमें देखने को मिल जाते हैं। दोनों में ही जो स्पेसिफिकेशन है ना, नंबर्स वाइज अगर हम देखें तो काफी हद तक सेम भी देखने मिलते हैं। लेकिन भाई क्या नंबर्स वाइज देखने में सेम है तो क्या क्वालिटी वाइज भी वैसे ही देखने मिलते हैं, तो वो चीज आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको इन दोनों स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन खरीदना है तो वो कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए एंड कौन सा स्मार्टफोन आपको नहीं खरीदना चाहिए। देखो पहले ही मैं आपका पहले ही काफी ज्यादा टाइम ले चुका हूं, अभी मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा इस वीडियो के अंदर। डायरेक्टली हम चल पड़ते हैं हमारी वीडियो के अंदर, आपको बताते हैं कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए। देखो यार दोनों स्मार्टफोन की अगर मैं बात करूं तो बेहतरीन स्मार्टफोन में देखने जाते हैं, चाहे iQOO Z9 smartphone की बात करूं या Realme 12 plus 5G smartphone की बात करूं, तो चलिए दोनों स्मार्टफोन के लुक एंड डिजाइन से हम शुरुआत कर लेते हैं। और Realme 12 plus 5G smartphone की बात करूं तो बैक में हमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ जो है स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है। वीगन लेदर फिनिशिंग आपको देखने को मिल जाती है यहाँ पर। एंड यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो फ्लैट डिजाइन देखने को जाता है, थोड़ा बॉक्सी टाइप का डिजाइन देखने को मिल जाता है यहाँ पर। और यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ फ्रंट साइड में तो मिड पंच होल डिस्प्ले देखने को जाती है, जहाँ पर एमोलेड पैनल देखने को जाता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है एंड नाइन फिफ्टी नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को जाती है। आउटडोर विजिबिलिटी आपको काफी अच्छी देखने को जाती है, जो डिस्प्ले के कलर्स आपको देखने मिलते हैं वो आपको यहाँ पर काफी अच्छे देखने को जाते हैं। यानी अगर मैं कुल मिलाकर इसकी डिस्प्ले की बात करूँ ना, तो आपको भाई यहाँ पर कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी डिस्प्ले के अंदर। डिस्प्ले है आपको यहाँ पर काफी बेहतरीन देखने को मिलने वाली है। जबकि बात करता हूँ दूसरी तरफ यहाँ पर iQOO Z9 5G smartphone की, तो यहाँ पर भी बैक में काफी अच्छा डिजाइन देखने को जाता है, ग्लोजी डिजाइन देखने को जाता है, काफी टेक्सचर है देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको ड्यूल कैमरा सेटअप देखने को जाता है और वही आइकॉनिक डिजाइन देखने को जाता है Z9 का, जैसा कि हमें प्रीवियस कुछ सीरीज में देखने मिला या कुछ iQOO, iQOO के प्रीवियस स्मार्टफोन में देखने मिला। तो कोई ऐसा नहीं कहूंगा कि मैं कुछ नया ही डिजाइन है, लेकिन काफी बेहतरीन है। जो मेन अपग्रेड किया गया वो फ्रंट साइड में हमें देखने को मिल जाता है, क्योंकि पहले हमें यहाँ पर कुछ स्मार्टफोन में ड्यू ड्रॉप नोच वाला डिजाइन देखने मिला था, लेकिन अब की बार यहाँ पर मिड पंच होल डिस्प्ले दी गई है एंड बेजल्स भी काफी हद तक कम देखने जाते हैं। एज टू कंपेयर करें Realme 12 plus से, तो यहाँ पर बेजल्स कम देखने में जाते हैं। एमोलेड पैनल यहाँ पर भी हमें देखने जाता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है एंड 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस हमें देखने को जाती है। देखो यार, अगर मैं दोनों ही स्मार्टफोन की डिस्प्लेज की बात करूं या कलर्स की बात करूं या ब्राइटनेस की बात करूं ना, तो दोनों ही स्मार्टफोन काफी अच्छे देखने को जाते हैं। दोनों ही स्मार्टफोन की जो हैंड्स ऑन फील रहती है वो हमें यहाँ पर काफी अच्छी देखने को जाती है। कलर्स वाइज दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्लेज बेस्ट है, लेकिन अगर मैं बेजल्स की बात करूं, जैसे कि मैंने अभी बताया था आपको, जो iQOO Z9 है ना, उसमें बेजल्स आपको काफी हद तक कम देखने को मिल जाते हैं। और वहीं अगर मैं आउटडोर विजिबिलिटी की बात करता हूँ या डायरेक्ट सनलाइट में आप दोनों स्मार्टफोन को लेकर जाओगे ना, तो वहां पर भी आपको iQOO Z9 की डिस्प्ले थोड़ी बेटर देखने को मिलेगी और वहां पर जो विजिबिलिटी रहेगी डिस्प्ले की, वहां पर iQOO Z9 की डिस्प्ले आपको बेहतर जो है ब्राइट देखने को मिल जाएगी। तो नो डाउट यार, अगर मैं डिस्प्ले की बात करूँ ना, तो iQOO Z9 की डिस्प्ले हमें काफी बेहतरीन देखने को मिल जाती है। हाँ, आप मुझे बताना कि आपको इन दोनों स्मार्टफोन के बैक के डिजाइन में से कौन से स्मार्टफोन का डिजाइन पसंद आया, आपको वीगन लेदर वाला पसंद आया या आपको नॉर्मल ग्लोजी डिजाइन पसंद आया, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। लेकिन अभी बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के कैमराज की। कैमराज की बात करता हूं तो Realme 12 plus में देखने को मिल जाता है ट्रिपल रियर कैमरा के साथ, जहां पर प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है, सेकेंडरी कैमरा है 8 मेगापिक्सल का, थर्ड कैमरा है वो हमें 2 मेगापिक्सल का देखने को जाता है, सेल्फी है वो हमें 16 मेगापिक्सल की देखने को जाएगी। यहाँ पर जो लेंस यूज किया गया है वो सोनी का L Y T six hundred O I S lens use किया गया है रियर कैमरा में, जो प्राइमरी कैमरा है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों दूसरी तरफ यहाँ पर iQOO Z9 5G smartphone की, तो यहाँ पर ड्यूल कैमरा ही देखने जाता है रियर साइड में 50 मेगापिक्सल का देखने जाता है और यहाँ पर सोनी का I M X eight eight two sensor है जो यूज किया गया है एंड सेकंड लेंस है वो 2 मेगापिक्सल का देखने जाता है। 16 मेगापिक्सल की यहाँ पर भी हमें सेल्फी देखने को मिल जाती है। देखो यार, दोनों स्मार्टफोन के जो कैमराज है ना काफी अच्छे देखने जाते हैं, काफी बेहतरीन देखने को मिल जाते हैं। मैं आपको दोनों स्मार्टफोन के कुछ कैमरा सैंपल्स हैं वो यहाँ पर दिखा देता हूँ साइड बाय साइड, और यहाँ पर देखोगे तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है हालांकि, लेकिन भाई सेंसर्स का डिफरेंस को देखते हुए हम यहाँ पर कह सकते हैं ज्यादा नहीं, iQOO Z9 है ना थोड़ी ही बेटर कैमरा क्वालिटी हमें प्रोवाइड करवाता है, चाहे दोस्तों लो लाइट की बात करूँ या मैं डे लाइट की बात करूँ। और यहाँ पर अगर आप क्लियरिटी भी देखोगे या मैं बात करता हूं कलर्स भी आप देखोगे तो वो भी आपको जो है iQOO Z9 की कैमरा क्वालिटी में थोड़ी बेटर देखने मिलेगी। तो आप यहाँ पर कैमरा सैंपल्स देख सकते हो और आप भी मुझे बताना कमेंट बॉक्स में कि आपको इन दोनों स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी में से कौन से स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी अच्छी लगी, कौन से कैमरा की डिटेल है वो आपको यहाँ पर अच्छी लगी, आप मुझे यहाँ पर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और साथ ही अगर मैं बात करता हूँ वीडियो क्वालिटी की तो वहां पर भी जो स्टेबिलिटी है दोनों स्मार्टफोन में लगभग एक जैसी देखने को जाती है। तो फाइनल दोस्तों डिस्प्ले एंड कैमरा तो हमने देख ही लिया कि कौन से स्मार्टफोन का बेहतरीन देखने जाता है। कैमरा की बात करूं तो नो डाउट यार iQOO Z9 का कैमरा है कुछ हद तक हमें बेहतरीन देखने को मिल जाता है। लेकिन अभी बात करते हैं परफॉर्मेंस की, और परफॉर्मेंस की मुझे नहीं लगता कि आपको बताने की जरूरत है, क्योंकि भाई जो परफॉर्मेंस है ना, स्पेशली अगर मैं मिड रेंज स्मार्टफोन की बात करूं तो दो ऐसे ब्रांड्स हमें देखने मिलते हैं जो कि हमें बेहतरीन परफॉर्मेंस वाले स्मार्टफोन प्रोवाइड करवाते हैं। पहला है पोको एंड दूसरा है iQOO। और iQOO अगर हमें बीस हजार मिल रहा है तो नो डाउट यार बेहतरीन परफॉर्मेंस यहाँ पर प्रोवाइड करवाता है। iQOO में प्रोवाइड करवाता है मीडियाटेक डायमेंसिटी सात हजार दो सौ चिपसेट, जो कि काफी अच्छा एंड काफी पावरफुल चिपसेट हमें देखने को मिल जाता है। एंड दूसरी तरफ अगर बात करता हूँ Realme 12 plus 5G smartphone की, तो ये हमें प्रोवाइड करवाता है मीडियाटेक डायमेंसिटी सात हजार पचास चिपसेट। दोनों ही चिपसेट के मैं side by side AnTuTu benchmark score यहाँ पर दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैं चिपसेट्स के एंटूटू बेंचमार्क स्कोर दिखा रहा हूँ जो कि रियल फोन से थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो सकते हैं। रियली में अगर मैं iQOO Z9 की बात करता हूँ एंटूटू बेंचमार्क स्कोर की, तो ये हमें अप्रोक्स सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड देखने मिलते हैं। जबकि बात करता हूँ ट्वेल्व प्लस की तो ये अप्रोक्स फाइव लाख समथिंग आपको देखने को मिल जाते हैं। तो रियल में भी आपको फर्क देखने मिल जाता है और चिपसेट के भी एंटूटू बेंचमार्क फर्क देखोगे तो वहां पर भी आपको फर्क देखने मिल जाता है। दोनों के ही एंटूटू बेंचमार्क स्कोर में अप्रोक्स डेढ़ से दो लाख का आपको फर्क देखने मिल जाता है और यहीं पर आपको पता चल जाता है कि परफॉर्मेंस आपको कौन से स्मार्टफोन में अच्छी देखने मिल जाती है। और सेम चीज आपको ग्राफिक्स में भी देखने मिल जाती है। जो ग्राफिक का सपोर्ट है वो आपको iQOO Z9 में अच्छा देखने मिलेगा। I mean थोड़े हाई ग्राफिक्स तक का सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिससे अगर आप Gaming करते हो तो हाई ग्राफिक्स में इजीली प्ले कर सकते हो, स्मूथ Gaming आपको एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो Realme 12 plus है वहां पर आपको इतना अच्छा देखने को नहीं मिलेगा एज टू कंपेयर करें iQOO Z9 5G smartphone से। तो नो डाउट यार परफॉर्मेंस के मामले में भी iQOO Z9 है थोड़ा बेटर परफॉर्म करता है। लास्ट में फाइनली अगर मैं Battery की बात करता हूँ, Battery के मामले में दोनों ही स्मार्टफोन सेम देखने जाते हैं फाइव थाउजेंड एम एच की Battery के साथ, लेकिन चार्जिंग स्पीड है वो Realme 12 plus में आपको थोड़ी अच्छी देखने जाती है, सिक्सटी सेवन वोट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। जबकि iQOO Z9 की बात करता हूं तो वहां पर 44 वोट का ही फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो ये थे दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के कंपैरिजन जो कि मैंने आपको बताए, दोनों स्मार्टफोन के स्पेक्स जो कि मैंने आपको बताए। I think आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और स्पेक्स को जानने के बाद आपको भी पता चल गया होगा कि कौन सा स्मार्टफोन कैसा हमें देखने मिलता है, I mean कौन से स्मार्टफोन में कौन से स्पेक्स अच्छे देखने मिलते हैं। अभी आ जाते हैं कंक्लूजन पर कि अगर हमें इन दोनों स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन खरीदना हो तो वो कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए और कौन सा स्मार्टफोन हमारे लिए बेस्ट हो सकता है। देखो वैसे तो अगर मैं बीस हजार की बात करता हूं तो दोनों ही स्मार्टफोन अच्छे देखने जाते हैं, दोनों ही स्मार्टफोन बेस्ट देखने जाते हैं, लेकिन फिर भी मुझे एक स्मार्टफोन खरीदना हो ना इन दोनों स्मार्टफोन में से, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा iQOO Z9 5G smartphone आप खरीद सकते हो। आपको बेहतरीन देखने को मिल जाता है, बेहतरीन परफॉर्मेंस, बेहतरीन कैमरा क्वालिटी, बेहतरीन डिस्प्ले एंड बेहतरीन Battery बैकअप आपको यहाँ पर देखने को जाता है। तो मेरा तो सजेशन दोस्तों आपको यही रहेगा बाकी आपका क्या कहना है इन दोनों स्मार्टफोन के बारे में, और आप इन दोनों स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन खरीदना चाहोगे तो कौन सा खरीदोगे, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना यार। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय दोस्तों।